जो सिद्धी है वही काम्याब है सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और कोई भी वीडियो मिस ना करें बेल आइकन को पहली गलती मोहबत कर ली दूसरी गलती तुछ से कर ली तीसरी गलती हद से जाधा कर ली दोस्तो जिंदगी में कुछ चीज़ें हमें कुछ पल का अनंद देती है कुछ पल की खुशियां देती है कुछ पल का प्यार देती है कुछ पल का दोस्ती देती है मगर उन सब का अंत एक ना एक दिन होता है क्या आपने सड़क पे कभी चलते हो देखा नहीं कि जिस इंसान को आप बहुत साल पहले जानते थे, बहुत अच्छा दोस्त था, आज वो आपका दोस्त नहीं है। स्कूल में जो आपका जिगरी यार था, जो आपका टिफिन खाया करता था, आप जिसका टिफिन खाते थे, क्या आज वो आपका अच्छा दोस्त आपके साथ है, उस थोड़ी सी खुशी के लिए आपने अपना कितना समय वेस्ट करा, ये चीज जिन्दगी में एफेक्ट करत हम सोचते हैं इस जिन्दगी बार हम इसके साथ रहेंगे और बीच मसदार में उमें छोड़ के चले जाता है, हम सोचते हैं हमारा कितना टाइम वेस्ट हुआ, कितने सारे इस टाइम में मैं कितना कुछ कर सकता था, कितनी बारी ऐसा हो रहा था, जितनी बारी मैंने अपनी म मम्मी को मना कर दिया कि मैं मम्मी तुम्हारे साथ मार्केट नहीं चल सकता और अपनी गल्षण को मार्केट लेकर गया अपने समय को नस्ट करा थोड़ी सी मस्ती के लिए आज इसी बारे में बात करूँगा दोस्तो कुछ चीजे जिंदगी में मिलती हैं जो कुछ पल का ही आनन देती हैं कुछ पल की ही कुशियां देती हैं उन्हीं के बारे में बात करूँगा सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर देना क्योंकि बाद मैं आप लाइक करना बूल चाओगे दोस्तो सबसे पहले स्टोरी सुनाऊंगा दक्ष नाम के लड़के की आज आज दक्ष ने अपना पासवर्ड बदल दिया क्यों बदला उसने अपना पासवर्ड सिर्फ एक कारण से दक्ष का एक लड़की के साथ रिलेशनशिप चल रहा था संजना नाम की लड़की के साथ दक्ष बहुत खुश था उसके साथ घूमने जाता था उसको अपनी फैमिली से मिलवाता था उसकी सारा कहां मानता था बगर संजना बहुत डॉमिनिटिंग की लड़की थी वो चाहती थी कि जो वो डक्ष को बोले वो ही सारा काम करें दक्ष सारे काम करता था दक्ष उसे कॉलिज से पिक अप करने चाहता था कभी एक बार घर भी छोड़ देता था उस वो कहती थी मुझे शॉपिंग जाना है तो उसका शॉपिंग बिचाता था खुद भी अपने पैसे से शॉपिंग कराता था In fact, संजना की बेहन मोहिता को भी शॉपिंग कराता था वो संजना के लिए अपना 100% दीता था In fact, संजना के लिए वो जितना करता था उतना मूवीज में हीरो भी हिरोईन के लिए नहीं करता मगर सारी प्रॉब्लम थी मूवीज की संजना की गल्फिंग ने एक बड़ी मूवी देख ली कोई कबीर सिंग जैसी या फिर एदिल है मुश्किल है यहाँ शिद्दतो वाला प्यार हो रहा था कैसे सरकमस्टांचिस से नहीं पता किसी के घर में कितना पैसा है नहीं पता मगर वो शिद्दतो वाला प्यार कर रहा था और वो देखकर संजना बहुत इंप्रेस थी वो चाहती थी कि उसका बॉइफन उसके लिए और करे आदी रात को मिलने के लिए आजाए संजना ना भी मिले तब भी मिलने के लिए आजाए उसके लिए खाना बना कर लाए उसके लिए गिफ्ट्स ले कर आए उसकी मॉम को अपनी मॉम समझे एक दिन दक्ष ने संजना को अपनी मम्मी से मिलवाया दक्ष की मम्मी कहती ही की लड़की मुझे ठीक नही लग़ी ये लड़की बहुत डॉमिनेटिंग किसम की लग़ी देख लिए तिरको इसके साथ दिक्क्त आईगी शादी मत करियो इसके साथ बेटा दक्ष ने का नहीं मम्मी मैं इससे बहुत प्यार करता है इसी कुपशूरत लड़की मुझसे दुवारा नहीं मिलेगी इसकी हाइट इतनी लंबी है इतनी गोरी चिट्टी है कहा मिलेगी ऐसी लड़की दक्ष की बात सुनके दक्ष की मम्मी ने का बेटा आउटर अपिरेंस मैटर नहीं करती ये लड़की ठीक नहीं लग रही आगे तेरी मर्जी है मैं तो मेरे को तो सही नहीं लग रही और दक्ष की मम्मी की ये बात दक्ष बहुत सीधा था दक्ष ने अपनी मम्मी की ये बात संजना को बता दी संजना को जब यह बात पता लगी तो उसकी मम्मी से ही चड़ने लगी कहती तुम्हारी मम्मी तो मुझे पसंद करीगी नहीं कहां मिलेगी तुम्हें मेरी जैसी लड़की क्यों तुम्हारी मम्मी मुझे पसंद करेंगी तुम्हारी मम्मी तो बस मिरसे नफरत करती है पता नहीं क्यों करती है मतलब वो एक तरीके से संजना उसकी मम्मी एक खिलाफ ही उसको बढ़काने लगी दक्ष बहुत चिडचड़ा सा हो गया अपने घरवालों से भी लड़ने लग गया अब ऐसी सिच्वेशन में दक्ष को समझनी आ रहा था कि वो संजना उसके लिए है की नई है यहां तीन साल बीच चुके हैं उसके साथ रहते हुए मगर अंत में आज भी लड़ाईयां होती है और दक्ष को ही मनाने जाना पड़ता है आज भी जब नोग जोग होती है तो दक्ष ही जाता है उसे हमेशा मनाने के लिए अपने प्यार का इजार करने के लिए कभी रात भर उसके घर के बाहर वेट करता है कभी उसको मनाने के लिए दो दो घंटे हाथ जोडता है प्यार की भीक मांगता है दोस्तो जैसे जैसे वक्त बीतने लगा एक दिन दक्ष ने सोचा क्यों ना इसका loyalty test लूँ क्यों ना जानू यार ये किस किसम की है दक्ष ने एक fake account से social networking site पे उसको request भेजी उसने देखा संजना ने accept भी कर ली और उससे बात भी कर ली है दक्ष को बहुत बुरा लगा दक्ष ने पूचा उससे क्या मैं तुम्हारा facebook का password ले सकता हूँ संजना ने तुरंत मना कर दिया उसने पूचा उससे क्या तुम किसी अंजान लड़के से बात करती हो क्या मेरे पीछे से कैती नहीं मैं तो कभी किस से कर भी नहीं सकती तुम ही हो मेरे लिए अब तो तुम ही हो बस जो हो दक्ष ने का ठीक है मैं समझ गया आज के बाद मैं तुम्हें कॉल नहीं करूँ ना तुम मुझे कॉल करना तुमने मैंसे जूट बोला उसके समके उसने जूट बोले अब दक्ष ने अपनी लाइफ के तीन साल जब बर्बाद कर लिये तो दक्ष को महसूस हुआ कि कुछ चीजों के लिए उसे कुछ पल का अनन तो मिला मगर गलत इनसान के साथ उसने तीन साल अपनी जिंदगी के बर्बाद कर दिये तीन साल तबाह कर दिये जिस तीन साल में वो बहुत कुछ कर सकता था किसी सही इनसान के साथ शादी करके बच्चे पैदा करके उनकी लाइफ को फोकस रख सकता था मगर उसने ऐसा नहीं कर पाया आज इसलिए दक्ष ने अपना पासवर्ड बदल लिया है जो कि संजना के नाम कही था जदगी में कुछ पल का आनन्द हमें कुछ चीज़े देती है कुछ व्यक्ति हमारी जईकी में आते कुछ लड़कियां कुछ गरोट फिन्ड या बॉई फिन्ड के रूप में हमारी जदगी में आते है मगर वो पर्मिनिट नहीं तो वो सिरफ हमारा टाइम नश्ट करते हैं दोश्टो ऐसे बहुत सारे मित्र हैं ऐसे बहुत सारे लड़के थी जो हमारी life में हमारे दोस्त थी स्कूल के टाइम में कॉलेज के टाइम में मगर आज उनको हमसे बात करने के फोरसत नहीं है क्यों? क्योंकि उनकी life में priority कभी आप थे ही नी ऐसे बहुत से लोग हैं जिनसे आप बहुत साथ connection रखने की कोशिश करी किसी शण में मगर आज उनको आप में कोई interest नहीं है क्यों? क्योंकि उनकी life में priority बदल चुकी है इसलिए अपना समय कभी भी नश्ट मत करिये दोस्तो बुरे व्यक्ति या फिर जो आपका हिताईशी ना हो जो आपके साथ बुरा करता हो ऐसे लोस्त की दुश्मनी ना दोस्ती तोनों ही अच्छी नहीं होती ऐसे दोस्त हमेशा नुकसान पहुँचाते हैं दोस्तो दूसरे किसम के वो लोग होते हैं जिनसे आपको कुछ पल की खुशी तो मिलेगी मगर बाद में दुख मिलेगा वो है दुष्ट व्यक्ति के सबाहों से कभी भी प्रेम नत करें ना उसके साथ रहें क्योंकि दुष्ट व्यक्ति अपने सबाहों को कभी छोड़ता नहीं है वो हमिशा दुष्ट रहता है ऐसे इंसान के साथ कभी भी मत रहें दोस्तो अंत में मैं आपसे यही कहूँगा जो आपका समय नश्ट कर रहा हो जो आपके समय को नश्ट कर रहा हो कि उस समय से भवमूले कुछ नहीं है समय से भवमूले कुछ भी नहीं है अगर यह वीडियो आपको बसना है तो उसको लाइक सरूर करिएगा जय हिंद वंदे मात्रम